गाइस मैं गौरव लेकर आ गया हूँ यहाँ पर Catizen से जुड़ा हुआ बहुत बड़ा अपडेट। गाइस यहाँ पर टोकन्स डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं, हम लोगों को टोकन्स मिल चुके हैं, cati tokens सभी को मिल चुके हैं। अब गाइस कित, किसको कितने टोकन्स मिले हैं, आपको करना क्या है, कैसे आप टोकन्स को विड्रॉ करोगे, कैसे आप टोकन्स को जो है वो स्टेक के अंदर डालोगे ताकि आपको और भी अच्छा रिटर्न मिले, तो जानने के लिए वीडियो के अंदर बने रहिए और ये वीडियो पूरा शुरू से लेकर एंड तक गाइस जरूर देखिएगा। तो चलते हैं मेरे फोन की स्क्रीन पे गाइस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब मैं जाता हूँ Catizen के अनाउंसमेंट सेक्शन के अंदर, तो यहाँ पर गाइस काफ़ी टाइम से सुबह से जो है वो Catizen काम नहीं कर रहा था, वो लोग स्नैपशॉट ले रहे थे, जज कर रहे थे अकाउंट्स को कि भाई किसको कितने टोकन्स देने हैं, किसको कितने टोकन्स अलॉट अलॉट करने हैं। तो यहाँ पर गाइज फाइनली इन्होंने जो Catizen है वो फिर से लाइव हो गया है। और वहाँ पर गाइज सबसे बड़ा जो झटका लगा है गाइज कि उन्होंने एयर ड्रॉप वाला सेक्शन दे दिया है। अब यहाँ पर गाइस जैसे कि मैं Catizen नाउ के अंदर की ऐप को जो है वो ओपन कर लेता हूँ फटाफट। गाइस पहली बात तो यहाँ पर यह है कि अगर आप लोग अभी Catizen की ऐप को ओपन करेंगे तो हो सकता है आपको बहुत सारा लेग देखने को मिले, ऐप बड़ी स्लो चल रही है, कितनी बार तो ऐप खुलती ही नहीं है क्योंकि बहुत सारा जो है यहाँ पर हैवी ट्रैफिक आ रहा है। और यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक एयर ड्रॉप का बॉक्स मिलता है Catizen App के अंदर। जब आप उस पर टैप करते हो तो आपके सामने आता है एनालाइज, यानी कि वो आपके अकाउंट को एनालाइज करता है कि आपने क्या क्या टास्क कंप्लीट किए हैं और आपको उसके हिसाब से जो है वो टोकन्स अलॉट हुए हैं। अब यहाँ पर गाइज मुझे कितने टोकन्स अलॉट हुए हैं वो आप जान के चौंक जाएंगे। गाइज देखिए मुझे कितने टोकन्स मिले हैं, मुझे केवल थर्टी नाइन cati tokens मिले हैं, जो कि बहुत शॉकिंग है। अब गाइज ये मैं एक्सपेक्ट कर एक्सेप्ट करता हूँ कि मैंने बहुत मुझे ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है Catizen खेलते हुए, और मेरा जो मेन जो एक हिस्सा बोल सकते हैं Catizen के अंदर वो इनवाइट फ्रेंड्स वाला ही था। तो इनवाइट फ्रेंड्स वाला तो भाई कोई सीन बनता ही नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है उतनी। यहाँ पर जो है आपको सारे टास्क कंप्लीट करने होते थे। तो गाइस देख देख सकते हैं मुझे केवल thirty eight point ninety two cati tokens मिले हैं। नीचे कमेंट करके आप बताओ कि आपको कितने टोकन्स मिले हैं, किस किस को कितने टोकन्स मिले हैं केटी के। अब यहाँ पर गाइस नीचे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। एक ऑप्शन मिलता है स्टेक, यानी कि आप अपने टोकन्स को स्टेक कर सकते हैं ताकि आपको उस पर रिटर्न मिले, और एक आप विड्रॉ कर सकते हैं। तो विड्रॉ वाला ऑप्शन अभी फिलहाल यहाँ पर इनेबल नहीं है, वो चौबीस घंटे बाद होगा, तो वो हम बाद में देखेंगे कि कैसे विड्रॉ करना है। पर जिनको स्टेक करना है गाइस, जिनको लॉक करना है आपके cati tokens ताकि आप उसके ऊपर और रिटर्न कमा सको, तो वो हम देख लेते हैं। तो स्टेक पे आप टैप करोगे तो आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं गाइस कि आपके पास केवल दस दिन का टाइम है और नीचे आपको बीजीबी यानी कि बिट बिटगेट का पुल वाला ऑप्शन मिलता है, तो वो हमें लेना है। और ऊपर ही ऊपर आपको मिलता है जीटी पुल जो कि है गेट डॉट आई ओ। अब गेट डॉट आई ओ गाइज हमें उससे कुछ काम है नहीं क्योंकि हमें बिटगेट वॉलेट पे ही सब काम करना है। तो मैं इसे जो है इसे क्लोज करता हूँ और फिर मैं जाता हूँ गाइज बिटगेट बीजीबी पुल पे जाना है आपको, ठीक है। तो बीजीबी पुल के अंदर जाने के बाद में आपको यहाँ पर उसके ऊपर टैप करना है और जैसे ही उसके ऊपर आप टैप करोगे तो आपको ये यस ओके पूछेगा, तो ओके करना है आपको। और उसके बाद में गाइज आपको यहाँ पर पूछ रहा है स्टेक करने के लिए, तो आपको स्टेक पे टैप करना है।
ठीक है, तो स्टेक पे टैप करने के बाद में गाइज ये आपकी ओके सो you stake, आपको कितने कैटी टोकन्स स्टेक करने हैं तो वो आप यहाँ पर कंफर्म कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे कंफर्म कर दिया और यहाँ पर गाइज आप टर्म्स एंड कंडीशंस है इनकी, तो वो आप सब, सब आपको जो है यहाँ पर चेक करनी है। सेलेक्ट कर लीजिए, सब कुछ चेक कर लीजिए और चेक करने के बाद में आप यहाँ पर कंफर्म कर दीजिए। तो मैं यहाँ पर गाइज कंफर्म कर देता हूँ। गाइस यहाँ पर मैं एक बात और क्लियर कर दूं कि अगर आप लोग बीजीबी यानी कि बिटगेट वाला ऑप्शन चूज करते हो स्टेक के लिए, तो आप ये मेक श्योर कर लीजिए कि आपको आपके बिटगेट के वॉलेट को जो है वो केवाईसी वेरीफाइड करना होगा। अगर आपने केवाईसी वेरीफाइड नहीं किया होगा तो हो सकती है दिक्कत आ जाए और आप फिर टोकन्स को यूज़ ना कर पाए। आपने जितने भी टोकन्स यहाँ पर स्टेक किए हैं तो वो लॉक्ड रहेंगे चौबीस सितंबर तक, चौबीस सितंबर दस बजे तक लॉक रहेंगे। उसके बाद में यहाँ पर विड्रॉ वाला ऑप्शन जो है वो इनेबल हो जाएगा, उसके बाद में आप विड्रॉ कर पाओगे और विड्रॉ आप तभी कर पाओगे जब आपका बिटगेट वॉलेट जो है वो केवाईसी वेरीफाइड रहेगा। तो ये आप ध्यान रखिए, बिटगेट वॉलेट को केवाईसी वेरीफाइड कर लीजिए, वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लीजिए और ताकि जो है बाद में कभी कोई दिक्कत ना आए। गाइस इस मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye and stay safe.